Welcome back दोस्तों, मेरे साथ मौजूद हैं dr. ashish deshpande जो Psychiatrist हैं और शराब की लत के विषय में एक लंबे अरसे से काम कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने का डॉक्टर आशीष। मुझे बताइए कि ये कैसी आदत है शराब की जो जिसे हम छोड़ नहीं पाते, चाह कर भी ये आदत जो है ये हमसे छूट नहीं पाती।
धन्यवाद। आमिर जी, पहली बात यह है कि ये एक बहुत गलत फहमी है कि ये आदत है। आदत जो होती है वो व्यक्तिनिष्ठ होती है, व्यक्ति के ऊपर निर्भर होती है, लेकिन ये आदत नहीं है, ये बीमारी है।
हम्म, हम्म,
अभी साइंस में ये पता चला है कि कुछ अनुवांशिक गुण होते हैं जो जीन्स में होते हैं, जिनकी वजह से ये बीमारी होती है।
हम्म, हम्म।
जैसे डायबिटीज की बीमारी, डायबिटीज होता है कि भाई पहली दफा शक्कर खाने के बाद उसका इरादा नहीं होता है कि आगे चल के मुझे डायबिटीज होनी चाहिए।
जी, जी। मुझे डायबिटीज बनना है। <laughs>
उसी तरह से कोई भी शराबी जब पहली दफा शराब पीता है, वो सोचता नहीं आगे चल के मैं शराबी बनूं, लेकिन उसके शरीर में कुछ ऐसे धीरे-धीरे कुछ बदलाव आने शुरू करते हैं जो, जो उसे पता नहीं रहते।
हम्म, हम्म।
जब इंसान पहली दफा शराब पीता है तब उसके दिमाग में अल्कोहल के रिसेप्टर्स तैयार हो जाते हैं।
अच्छा।
अभी ये रिसेप्टर की संख्या हर एक शराब पीने की जो एक ओकेजन है उसके साथ बढ़ती जाती है।
बढ़ती जाती है, रिसेप्टर्स बढ़ते जाते।
नॉर्मल इंसान में वो रिसेप्टर निकाल देने की प्रक्रिया भी होती है, लेकिन जो इंसान उसमें वो जेनेटिक कमी है उसमें ये रिसेप्टर निकालने के लेने की प्रक्रिया जो है वो लिथार्जिक होती है, धीमी होती है।
अच्छा। व्यक्ति कम होती है,
उसके वजह से उसके दिमाग में ये रिसेप्टर की संख्या बढ़ती जाती है और ये रिसेप्टर की संख्या जब बढ़ती जाती है तो उनकी यूनियन हो जाती है।
बढ़ते रहते।
वो कहते हैं कि भाई हमें शराब चाहिए, किसी भी हालत में हमारी मांगे पूरी करो, दिवाली आई है बोनस चाहिए।
हमारा हाँ। और बोनस क्या होता है?
बोनस शराब, सिर्फ शराब। तो कुछ भी, आपकी सेहत कैसी है, आपकी फाइनेंशियल स्टेटस कैसी है, आपके घर में कोई बीमार है, ये सब कुछ अलग हो जाता है।
उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
और मुझे लग, समझ में आता है कि मुझे सिर्फ अभी मेरी डिमांड पूरी करनी है और ये बीमारी मुझे हो रही है, ये आदमी को पता नहीं चलता, ना कोई लैबोरेटरी टेस्ट है जिसकी वजह से हम लोग पता कर सके कि भाई इन, इस इंसान को प-, बीमारी होने की गुंजाइश ज़्यादा है।
जी। तो फिर कैसे पता चलेगा कि मैं, अ, मुझ में वो कैफियत है कि मैं शराब, शराबी बन सकता हूँ या alcoholic बन सकता हूँ या इस वक्त हूँ?
जो भी इंसान समझने की कोशिश करता है तो उसे ये सवाल पूछने चाहिए।
हम्म।
पहला सवाल ये है कि भाई आपके आजू-बाजू में जो लोग रहते हैं, आपके सगे वाले दोस्त हैं, क्या किसी ने आपको आपकी शराब ज़्यादा हो रही है, आपको कम करने की ज़रूरत है, ऐसे कभी बोला है? पहला सवाल।
अच्छा।
दूसरा सवाल, जब आपके सगे वाले आपको कहते हैं कि आपको शराब कम करना जरूरी है, तब आपको गुस्सा आ जाता है, यार मैं अपने पैसे की कमाई की पीता हूं, तुम्हें क्या फर्क पड़ता है।
तुम्हें क्या फर्क पड़ता है?
तीसरी बात यह है कि शराब पीने के बाद ऐसे लगता है यार ज्यादा पी ली, बराबर गिल्टी फील हो जाता है।
लगता है यार नहीं पीता तो बेहतर होता।
और चौथा सवाल होता है कि भाई कभी आपको दिन शुरू करने के लिए शराब की जरूरत लगी?
आप सुबह उठ गए लेकिन हाथ पांव कांप रहे, कंसंट्रेशन नहीं कर पा रहे, शराब पी, अच्छा लगा, दिन शुरू हो गया।
हाँ।
तो अगर ये सवालों के जवाब हाँ है तो भाई आपका शराब पीना जो है वो थोड़ा खतरे से बराबर।
खतरे से खाली नहीं है। तो डॉक्टर आशीष, अगर ये बीमारी है तो इसका मतलब ये कि मैं फिर इसके लिए जिम्मेदार नहीं हूँ। अगर
नहीं नहीं, ऐसे ऐसे नहीं है। देखो, क-, किसी भी बीमारी में अगर बीमारी है ये मुझे समझ में आने के बाद इलाज तो मुझे ही करवाना पड़ता है।
बिल्कुल सही।
तो बीमारी है इसका मतलब ये नहीं कि मेरी जिम्मेदारी खत्म हो गई।
हाँ, मैं बीमार हूँ, मैं क्या करूँ?
अभी मेरी जिम्मेदारी शुरू हो गई। अगर मुझे बीमारी है तो मुझे इलाज भी करना है।
अगर ऐसा है तो इसका इलाज क्या है?
Alcoholism में प्रॉब्लम ये है कि रुकाना प्रॉब्लम नहीं है, रुके रहना प्रॉब्लम है।
हम्म,
और ये रुके रहने के लिए Alcoholics Anonymous ये एक संस्था है, वो पूरे विश्व भर में है।
हम्म, हम्म। अच्छा,
तीस लाख सोबर मेंबर्स है, अपने देश में चालीस हजार सोबर मेंबर्स है।
मतलब ऐसे लोग जो लत में फंसे हुए थे वो इसमें से बाहर निकले हैं Alcoholics Anonymous की वजह से।
बराबर। आपको सिर्फ मन में इच्छा चाहिए कि भाई मुझे शराब से दूर रहना है।
हाँ, डॉक्टर आशीष, बहुत बहुत शुक्रिया इस मुद्दे पर इस तरह से इस सफाई से रोशनी डालने के लिए। Thank you so much, thank you, thank you, thank you.
Thank you.
दोस्तों, डॉक्टर आशीष ने Alcoholics Anonymous का जिक्र किया, यह भी बताया कि इस बीमारी से निकलना बाकायदा मुमकिन है। चलिए अब हम मिलते हैं ऐसी एक व्यक्ति से जो 40 सालों तक इस लत का शिकार थे। हम उनकी जुबानी ये कहानी सुनेंगे, लेकिन उनका चेहरा नहीं देख पाएंगे, क्योंकि Alcoholics Anonymous की खास बात यह है कि वो आपकी मदद भी करती है और आपकी पहचान भी बचाए रखती है, और हम इस बात की इज्जत करते हैं। Laxman जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने का, थैंक यू सो मच। मुझे बताइए कि आप कैसे निकले इसमें से?
मेरे ऊपर सब कुछ इलाज हो चुके थे, हॉस्पिटलाइजेशन है, बाबा बीबा सब, लेकिन मेरा शराब कहाँ पे भी बंद नहीं हुआ। पहले शाम को पीते थे, बाद में दिन में चालू हो गया। बाद में जब भी मेरे को क्वार्टर जब तक नहीं मिलता था, तो जब तक मेरा ऐसा मछली की तरफ ऐसा तड़पता था मैं, जी नहीं से बिल्कुल एक मिनट भी दारू के बगैर लास्ट ऐसा।
तो मतलब दारू के बगैर आप जी नहीं सकते थे, ऐसा, ऐसा था।
और मेरा कंप्लीट बीस लाख दारू को और बीस लाख डॉक्टर को गया मेरा। खाली नायर हॉस्पिटल में मैं कम से कम हंड्रेड एटी टाइम्स एडमिट है। जे जे अलग, बाकी खासगी हॉस्पिटल अलग, बोरीवली, चौहान हॉस्पिटल, गुप्ता हॉस्पिटल। एक टाइम तो मेरे बॉडी के ऊपर एग्जाम चल रहा था और सब आर एम ओ डॉक्टर सीखने वाले, आर एम ओ उस यानी प-, सीखने वाले डॉक्टर और एम डी सामने था।
आरएमओ मतलब सीखने वाले डॉक्टर।
लिवर जो पेशेंट को हो गया सबसे इलाज पहला क्या करेंगे, वो M D doctor H G Desai,
उसने सब यंग डॉक्टर्स को पूछा।
वो एक को भी सवाल का जवाब देने को नहीं आया। मैं सोया था, मैं बोला मैं देता जाऊँ।
वो दारू के ऊपर, लीवर के ऊपर कौन सा दवा है, क्या उसे बैरलगान इंजेक्शन, आलो ड्रॉप्स, वो सब मेरे को मालूम हो गया था।
आप एक्सपर्ट हो गए थे इसमें।
हाँ, एक्सपर्ट। डॉक्टर को मैं बोलता था ये लगाओ या इंजेक्शन लगाओ, ये डॉक्टर को लगाओ। भगवान को पहले से मानता था, दारू पीता था जब भी दो दो घंटा पूजा करता था, आज भी करता है।
हम्म।
तो गोकुल अष्टमी था,
अच्छा।
बरस में एक ही उपवास पकड़ता था मैं। रात को बारह बजे मैं वो भगवान का कृष्ण का जन्म किया और सेकंड डे को पंद्रह अगस्त था, इसलिए वाइन मार्ट सब बंद रहने वाला था, इसलिए मैं बॉक्स ला के रखा था घर में।
हम्म। हाँ।
पूजा होने तक मैं कुछ पिया नहीं था।
हाँ।
बाद में पूजा जन्म हो गया और मैं फिर अंदर गया और एक क्वार्टर निकाला और पिया और फिर आया और टीवी देखने को बैठा मैं।
हम्म।
टीवी देखने को बैठा तो उसके ऊपर ऐड आया Alcoholic Anonymous ए का, हाँ, Alcoholics Anonymous बिना मूल्य फ्री हेल्प।
ए ए का Alcoholic Anonymous.
और मैं हंस गया वो पढ़ के। हंसे क्योंकि मैं बोला फ्री हेल्प और दारू फुकट छोड़ता है, क्या मैं चालीस लाख खत्म किया है, जब भी नहीं छूटा।
फ्री में कहाँ छूटेगी दारू?
फिर मैं क्या, उसके ऊपर खाली फ़ोन नंबर था एक ए मेंबर का, अभी वो फ़ोन नंबर मैं लिया, उसमें से एक नंबर गलत लिखा गया मेरे से, मैं पी ला था ना, पी के और पी के, और वो फ़ोन घुमाया।
हाँ।
मैं इधर से बोला ऐसा कुछ दवा है क्या, कल मैं आने के बाद मेरे को दवा, दवा देने के बाद मैं इमीडिएट दारू बंद होएगा।
छूटना माँगता है।
उसने उधर से शुरू किया, अरे क्या पागल है क्या, हमारा क्या दारू का अड्डा है क्या ये, तुम क्या पागल समझता कौन है तुम, किधर से बात करते हैं? अरे मैं बोला गलत नंबर लगा।
तो गलत नंबर हो गया, रॉन्ग नंबर।
बोला भगवान दारू छोड़ने का नंबर दिया वो भी गलत दिया, कैसा है तू? मैं और एक क्वार्टर पिया, वापस टीवी देखने को बैठा। वो नंबर आया, फिर दस पंद्रह मिनट के बाद दोबारा आया, फिर वो क्लियर कट नंबर लिखा और घुमाया और बात करने लगा।
अच्छा, दोबारा आया वो नंबर। हाँ। फोन घुमाया,
तो ऐसा ऐसा तो बोला हाँ है। तो जब औरत ने वो फ़ोन सुना मेरा बात, एक किसके साथ बात करता है दारू छोड़ने का, तो उसने हाथ में से फ़ोन लिया मेरे, मेरा मिसेस बोला उसको तुम खुद ही उनका आ जाओ इधर, वो आने वाला नहीं है उधर तुम्हारे मीटिंग में, वो नहीं आने वाला है।
तुम इधर आओ, वो नहीं आएगा,
अब इस कल दूसरे दिन मैं सुबह उठा सात बजे, वो ए मेंबर आ गया। फिर वो मेरे को उधर मीटिंग में लेके गया, मैं पेला था। फिर उधर वो मीटिंग करने के बाद उधर का ए मेंबर मेरे को क्या बोले, Laxman भाई कल तुम बगैर पीते मीटिंग करो। मैं बोला अरे बगैर पी के कैसा करेगा मैं मीटिंग, दारू नहीं पिएगा तो मैं जिंदा नहीं रहेगा, और जिंदा नहीं रहेगा तो तुम्हारा मीटिंग कौन करेगा। वो बोला नहीं तुम कल देखो तो सही, हाँ ट्राई करो।
ट्राई करो।
मैं बोला अभी कितना तकलीफ होता है ना मेरे को, होने दो, ठीक है कल से नहीं पीने का। पंद्रह दिन बहुत तकलीफ निकाला और पंद्रह दिन के बाद थोड़ा थोड़ा समझने लगा। और बाहर की दुनिया में मेरा जीरो कीमत हो गया था, मेरे को कोई खड़ा नहीं करता था, मेरा फैमिली नहीं, मेरा दोस्त लोग नहीं, समाज नहीं, सबने ठुकराया दिया, ठुकराया था। लेकिन इधर ये में जाने की, मीटिंग में जाने के बाद ये मेंबर जो आए, उसने गले में हाथ रखे, तू भी हमारा भाई है, तू शराबी नहीं है, तू एक बीमार आदमी है, डरना नहीं, सब अच्छा होएगा। वो मेरे को उधर आशा मिला।
हिम्मत दी आपको, हम आपके साथ। हाँ,
तो सामने जो शेयरिंग करता था,
जो आदमी अपनी अनुभव बताता था।
अनुभव बताता था, तो मेरे को ऐसा लगता वो मेरा अनुभव बता रहा है, इतना डिटेल्स।
हाँ।
रात को किधर पिया, कितना पिया, कैसा पिया, मैं किसको किसको टोपी लगाया, मैं क्या दारू के लिए क्या क्या चोरी किया, मेरा औरत गया, मेरा नौकरी गया, सब जाने को देता है आदमी, लेकिन दारू नहीं छोड़ जाने को देता है, दारू को पकड़ के ही रखता है।
हम्म।
डॉक्टर ने भी हार मानी उसके आगे। डॉक्टर बोलते हम बेवड़े के अंदर पेट की दारू निकाल सकते हैं, दिमाग की नहीं। और ये, ये फेलोशिप में दिमाग की दारू निकाली जाती है।
कितने साल हो गए आपको अभी दारू छोड़े हुए?
अभी मेरे को चौदह साल हो गए साल,
चौदह साल हो गए दारू छोड़े हुए। क्या बात,
और चौदह साल में मैं जो आनंद मेरे को मिलना माँगता है जिंदगी का, वो जो पहले पचास बरस में नहीं मिला।
जिंदगी का
जो, जो लड़की बोल मेरे को बोलती थी पापा मेरे को स्कूल में छोड़ने को नहीं आने का कभी, और अभी वही लड़की बोलती पापा तुम मेरे को आने का, उसका जब भी प्राइज मिला स्कूल में तो फोटो निकालने के लिए मैं था सामने।
वो अब मिल रहा है। क्या बात। दोस्तों, Alcoholics Anonymous के बारे में हम आपको जानकारी देना चाहेंगे। इस वक्त उनका फोन नंबर और एसएमएस नंबर आपके स्क्रीन पर है। अगर आप उनको एसएमएस भेजना चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल फोन पर कैपिटल ए ए ए ए यानी कि अंग्रेजी का बड़ा ए चार दफा टाइप कीजिए, एक स्पेस छोड़िए और फिर अपना नाम और पता लिखकर उन्हें टेक्स्ट मैसेज भेज दीजिए, या आप उनको फोन करके सीधे संपर्क भी कर सकते हैं। देश भर में Alcoholics Anonymous के बहुत सारे केंद्र हैं और जैसा Laxman जी ने हमें बताया कि ये सुविधा हमें फ्री में मिलती है, यानी कि मुफ्त में मिलती है। एक बात और, Alcoholics Anonymous आपकी पहचान हमेशा गुप्त रखती है। हम चाहेंगे कि जिन जिन को इस लत से छुटकारा पाने में मदद चाहिए वो इस सुविधा का पूरा लाभ उठाएँ। Laxman जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने का, बहुत बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों, ये एक तरीका था शराब की लत से बाहर निकलने का। एक और तरीका है जिसका आप देश के कुछ राज्यों में इस्तेमाल कर सकते हैं। पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और महाराष्ट्र जैसे कुछ राज्य हैं जहां पर पंचायती राज कानून के तहत ग्राम पंचायत या ग्राम सभा को यह हक दिया गया है कि वो सरकारी तौर पर अपने गांव या गांव के आसपास खुली हुई शराब की दुकान को बंद करवा सकती है। अगर आप इन राज्यों में रह रहे हैं तो आप इस अधिकार का लाभ उठा सकते हैं। और जिन राज्यों में ऐसी सुविधा नहीं है वहां पर आप अपनी राज्य सरकार से इस अधिकार की मांग कर सकते हैं। आइए अब हम जुड़ते हैं पंजाब के चंगाल गांव से, जहां के लोगों ने इस अधिकार का इस्तेमाल करके अपने गांव में शराब की दुकान बंद करवा दी।
नमस्कार जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने का। बताइए आप लोगों को क्या क्या तकलीफें थी आपके गांव में और उस इलाके में शराब की वजह से?
अमीर जी, ऐसा था, हमारे गांव में काफ़ी लंबे समय से शराब की दुकान थी और इसलिए लोगों का रुझान ज़्यादा नशे की तरफ हो रहा था और गांव में लड़ाई झगड़े रहते थे। गांव के लोगों ने, खास करके गांव की औरतों ने मांग रखी कि शराब जो है नशा बंद होना चाहिए। मुझे मालूम था कि ग्राम पंचायत अगर चाहे नशा जो बिक्री बंद कर सकती है। हमने ग्राम पंचायत का सर्वसम्मति से रेजोल्यूशन पास करके कमिश्नर पंजाब को भेजा। उसके बाद कमिश्नर साहब ने बोला कि अगर सरपंच जी आप गांव से शराब की दुकान बंद करवा दोगे तो सरकार को पैसा कहाँ से आएगा, पंजाब का विकास कैसे होगा। तो मैंने उसके जवाब में बोला, अगर सरकार पंजाब की नौजवानी बर्बाद करके विकास करवाना चाहती है तो इस विकास से तो ऐसा है भी विकास ना ही हो। इस हमने बोला भी हम किसी कीमत में भी गांव में शराब की दुकान नहीं रहने देंगे और लोगों ने मेरा साथ दिया और हम कामयाब हो गए।
तो क्या अब आप लोग खुश हैं? महिलाओं का क्या कहना है?
हाँ भाई साहब, खुशी है हमको। हमारे आदमी शाम को दारू पी के घर पर आते थे और हमको गाली काटते थे, पीटते थे, बच्चा को पीटते थे। अब जो हमारा पैसा बनता है वो हमारे घर पर रहता है। जो हमारे बच्चे हैं वह स्कूल में अच्छे में पढ़ाए जा रहे हैं, अब लड़की पढ़ाई जा रही है और हमारा रसोई का खर्चा पूरा हो रहा है भाई साहब।
चलिए, बहुत खुशी की बात है। वाकई सरपंच जी, आप लोगों ने एक मिसाल कायम की है और पूरे देश के लिए ये मिसाल कायम की है आप लोगों ने। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने का। Thank you so much, thank you. दोस्तों, हमारे अगले मेहमान को किसी परिचय की जरूरत नहीं है। मैं न्योता देना चाहता हूं देश के मशहूर, जाने माने और लोकप्रिय लेखक और शायर को, जनाब जावेद अख्तर साहब।
Sir thank you.
जावेद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ आने का। आ, शायद बहुत कम लोग इसके बारे में जानते होंगे कि एक वक्त आपने भी शराब के साथ खूब एक लड़ाई लड़ी है। तो आ, मुझे बताइए कि आपका रिलेशनशिप क्या रहा शराब के साथ?
मैंने शायद अपनी ज़िंदगी में एक छब्बीस सत्ताईस साल शराब पी। मैंने बहुत यंग एज में शुरू की थी। जब मैं बॉम्बे आया आफ्टर माय ग्रेजुएशन, तो मेरी उम्र उन्नीस साल थी।
जी, जी,
तो मैंने शुरू कर दी अपने दोस्तों वोस्तों के साथ। फिल्म इंडस्ट्री में अप्रेंटिस था, असिस्टेंट डायरेक्टर था, और धीरे धीरे वही आदत बढ़ती गई। पहले तो पैसे नहीं होते थे, फिर जब काम मिला तो पैसे भी हो गए, तो फिर ज़्यादा पीने लगे।
जी जी।
आ, एक ज़माना था, मैं समझता हूँ आखिर के 11-12 साल ऐसे थे कि मैंने शायद रोज़ एक बॉटल रात को शराब पी। वजह क्या है, लोग क्यों पीते हैं?
जी।
एक्चुअली क्या है कि शराब का मुझे ऐसा लगता है ग्लैमर है। यंग लोगों में कुछ ऐसा लगता है कि अगर हम शराब पी रहे हैं तो हम बड़े हो गए, एडल्ट हो गए, ये काम तो एडल्ट करते हैं ना। फिर हम जो हमारे यंग एज थी उसमें जो फिल्में होती थी उसमें हीरो शराब पी के गाना गाता था और गाना बड़ा अच्छा ही हुआ करता था।
जी।
लेकिन शराब ऐसी नहीं होती जैसी फिल्मों में दिखाई देती थी या अब भी दिखाई देती है कभी-कभी। हीरो तो शराब पी के बड़े अच्छे डायलॉग बोलता है और बड़ा ग्लैमरस लगता है, लेकिन असल ज़िंदगी में जो लोग शराब पीते हैं और ड्रंक होते हैं वो तीन तरह की चीज़ लग सकते हैं, या तो घिनौने, या गधे, या दोनों। कोई भी ड्रंक आदमी जो है या तो वो बहुत ही गधा लगता है, इसलिए कोई बात को रिपीट कर रहा होता है, या घिनौने लगता है, उसकी राल बह रही है, बात कर नहीं पा रहा, चल नहीं पा रहा, औंधा सीधा सूरत सूजी हुई दिख रही है,
हम्म। चल नहीं पा रहा है, ऊट पटांग चीजें कर रहा है, इसमें कोई ग्लैमर नहीं है यंगस्टर्स को जावेद साहब ये बता रहे हैं।
हाँ, कोई ग्लैमर नहीं। तो ये जो आदत है ये कब डेवलप होती है आपको पता नहीं लगता। ये एक हर चीज़ की एक टेंडेंसी है। अब मसलन आप दूध पीना शुरू करें रोज़, भाई आज से मैं दूध पीऊँगा, तो ऐसा नहीं होगा कि आप चार साल बाद मिलेंगे ग्यारह गिलास दूध पीते हुए, नहीं, ऐसा नहीं होगा। जितना पीते पीते रहेंगे ज़िंदगी भर।
हाँ।
ये शराब में टेंडेंसी है कि ये बढ़ती जाती है।
हम्म, तब फिर छुड़ाना मुश्किल।
मैं आपको ये गारंटी, मेरी तो समझ नहीं आता, अक्सर लोग माफ़ किए, थोड़ी मॉडर्न बात कर रहा हूँ, मुझे कहते हैं आप बड़े इंटेलिजेंट हैं, बड़े समझदार हैं और हम आपसे राय इसलिए लेने आए। मैं सोचता हूँ कि मैं अगर वाकई इंटेलिजेंट हूँ और समझदार हूँ तो मुझे सत्ताईस साल क्यों लगे समझने में कि ये क्या बेवकूफ़ी का काम मैं कर रहा हूँ।
हम्म।
मैंने अपनी एडल्ट लाइफ में कोई गलती बिना शराब पिए नहीं की, और वो का दिन और आज का दिन इक्कीस साल हो गए हैं, मैंने कभी छुआ तक नहीं। लोगों को यही मशवरा दूंगा कि आप ड्रंक ना हो। ड्रंक इसलिए नहीं हो कि ये एक बेवकूफ़ी का बदसूरत, घिनाना और घटिया काम है। देखो, बुरा होना तो फिर भी ठीक है, मगर बेवकूफ़ होना यार बहुत ख़राब काम है।
अलग बात है, ये तो बेवकूफ़ी का काम है। जावेद साहब बहुत बहुत शुक्रिया आने का, हमसे बातचीत करने का। Thank you so much. Thank you.